Anant Chaturdashi 2023 कब है? अनंत चतुर्दशी जाने शुभ मुहूर्त, महत्व एवं पूजा विधि। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ, जी हाँ, Anant Chaturdashi Kab Hai 2023 में पूजा विधि। Anant Chaturdashi 2023 सनातन पंचांग के अनुसार भाद्र माह की चतुर्दशी तिथि 27 सितंबर को देर रात दस बजकर अठारह मिनट से शुरू होकर अगले दिन यानी 28 सितंबर को संध्याकाल छः बजकर उनचास मिनट पर समाप्त होगी। वहीं 28 सितंबर को अनंत चतुर्दशी मनाई जाएगी। वहीं अनंत चतुर्दशी अनंत पूजा का शुभ मुहूर्त प्रातःकाल छः बजकर बारह मिनट से लेकर संध्याकाल छः बजकर उनचास मिनट तक है। Anant Chaturdashi 2023 हर वर्ष भाद्र माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को अनंत चतुर्दशी मनाई जाती है। तदनुसार इस वर्ष 28 सितंबर को अनंत चतुर्दशी का पर्व मनाया जाएगा। ये दिन जगत के पालनहार भगवान विष्णु को समर्पित होता है। इस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा उपासना की जाती है। साथ ही पूजा होने तक व्रत उपवास भी रखा जाता है। पूजा के समय भगवान विष्णु को अनंत रक्षा सूत्र अर्पित किया जाता है। धार्मिक मान्यता है कि अनंत चतुर्दशी तिथि पर भगवान विष्णु की पूजा कर रक्षा सूत्र बांधने से व्यक्ति सभी बिगड़े काम बनने लगते हैं। साथ ही सभी प्रकार के शारीरिक और मानसिक परेशानियों से मुक्ति मिलती है। आइए शुभ मुहूर्त, पूजा विधि एवं महत्व जानते हैं। सनातन पंचांग के अनुसार भाद्रपद माह की चतुर्दशी तिथि 27 सितंबर को देर रात दस बजकर अठारह मिनट से शुरू होकर अगले दिन यानी कि 28 सितंबर को संध्याकाल छः बजकर उनचास मिनट पर समाप्त होगी। 28 सितंबर को अनंत चतुर्दशी मनाई जाएगी। वहीं अनंत चतुर अनंत पूजा का शुभ मुहूर्त प्रातःकाल छः बजकर बारह मिनट से लेकर संध्याकाल छः बजकर उनचास मिनट तक है। इस दौरान साधक भगवान नारायण की पूजा उपासना कर सकते हैं, साथ ही पूजा का रक्षा सूत्र बांध सकते हैं। पूजा विधि। अनंत चतुर्दशी तिथि पर ब्रह्म वेला में उठे और भगवान नारायण को प्रणाम कर दिन की शुरुआत करें। इसके पश्चात घर की साफ सफाई कर गंगा जल युक्त पानी से स्नान करें। तदुपरांत आचमन कर पीले रंग का वस्त्र धारण करें। अब सबसे पहले भगवान भास्कर को जल का अर्घ दे। तत्पश्चात पूजा गृह में चौकी पर वस्त्र बिछाकर भगवान नारायण की प्रतिमा या चित्र स्थापित करें। इसके सम्मुख कलश स्थापित करें। कलश में अष्टदल कमल रखें। भगवान विष्णु के समक्ष अनंत रक्षा सूत्र रखें। घर में जितने लोग हैं उतने रक्षा सूत्र रखें। अब भगवान नारायण के अनंत स्वरूप की विधि विधान से पूजा करें। आप चाहते हैं तो पंडित जी से अनंत चतुर्दशी की पूजा करा सकते हैं। आरती अर्चना के समय भगवान विष्णु से सुख समृद्धि की कामना करें। वहीं पूजा समापन के बाद पुरुष दाहिने हाथ और महिलाएं अपने बाएं हाथ में बांधे। एक चीज का ध्यान रखें कि हाथ में हमेशा चौदह गांठ वाली रक्षा सूत्र बांधे। अनंत का क्या है धार्मिक महत्व? अनंत चतुर्दशी के दिन पहने जाने वाले अनंत में चौदह गांठें बांधने के पीछे का अपना अलग महत्व है। इसमें लगाई गई चौदह गांठें हर डर से मुक्ति दिलाती है और रक्षा करती है। धार्मिक मान्यता के मुताबिक अनंत में चौदह गांठें लगाने वाले व्यक्ति पर भगवान विष्णु का आशीर्वाद बना रहता है। इन चौदह गांठों का संबंध चौदह लोकों से माना जाता है। यही वजह है कि इस दिन अनंत पहनना बहुत ही गही शुभ माना जाता है। दिन इस दिन व्रत रखने से श्री हरि अनंत फल देते हैं और सभी मनोकामनाओं को पूर्ण कर सुख, सौभाग्य और संतान सुख अपने भक्तों को देते हैं। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये Anant Chaturdashi video? Please comments करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.